So hi guys, Kotlin series के इस वीडियो में आज हम scope functions की बात करेंगे। इन डिटेल समझेंगे कि scope functions कौन से होते हैं, क्या होते हैं और हम उन्हें किस लिए यूज़ करते हैं। So scope function dot K T करके मैंने फाइल बना दी है, मेन फंक्शन उसके अंदर एडेड है। अगर आपने हमारे प्रीवियस वीडियोस नहीं देखे हैं so do check them out. Kotlin के जो बेसिक्स हैं हमने काफ़ी डिटेल में कवर किया है। अगर आपके कोई भी डाउट्स या कन्फ्यूजन है वो क्लियर हो जाएंगे। ओके, सो बिना डिले स्टार्ट करते हैं scope functions. तो सी, scope functions क्या होते हैं, नाम से ही समझ में आ रहा है कि स्कोप है। तो ये जो फंक्शंस होते हैं ये हमें Kotlin प्रोवाइड करता है, Kotlin के बिल्ट इन फंक्शंस होते हैं। इन फंक्शंस के हेल्प से हम एक टेम्प्रेरी स्कोप क्रिएट कर सकते हैं, यानी फॉर एक स्पेसिफिक अमाउंट ऑफ लाइंस के अंदर हम जो चाहें वो ऑपरेशंस कर सकते हैं on an object. Okay, so ये काफ़ी सुनने में कंफ्यूजिंग लग रहा होगा, समझ में नहीं आ रहा होगा। तो इसे हम एग्जाम्पल्स के साथ देखेंगे ताकि ये आपको बेटर समझ में आए। सो नाउ जो scope functions हैं उन्हें मैंने यहाँ लिस्ट आउट कर लिया है, let, run, with, apply and also. So ये जो पांचों फंक्शंस है ये काफ़ी हद तक सिमिलर है। डिफरेंस क्या है कि ये जो कॉन्टेक्स्ट ऑब्जेक्ट है उसे कैसे रेफ़र करते हैं और ये क्या रिटर्न करते हैं। ओके, सो इन डिटेल हम समझेंगे, आप सबका एक एक एग्जांपल करके देखेंगे। उसके पहले हम एक एग्जाम्पल क्लास बना लेते हैं। सो ये क्लास जिसका नाम हम दे देते हैं से एम्प्लॉय। इस क्लास के दो दो प्रॉप्स होंगे हमारे पास, दो प्रॉपर्टीज़ होंगे। तो पहला वुड बी आईडी, एम्प्लॉय का आईडी ऑफ टाइप इंटीजर, और इनिशियली हम रख देते हैं ज़ीरो। और उसके बाद में एक और एट्रीब्यूट से नेम ऑफ टाइप स्ट्रिंग, और इनिशियली हम इसे डबल कोट्स में सेट कर देते हैं। डबल कोट सेट किया है। अब हम इस क्लास का ऑब्जेक्ट बनाना चाहते हैं, किसका, एम्प्लॉय क्लास का। सो, अभी यहाँ पर जैसे हम नॉर्मली ऑब्जेक्ट क्रिएट करते हैं, where E M P is equals to employee, right. तो ये क्या बनाएगा, एम्प्लॉय क्लास का एक ऑब्जेक्ट बना देगा। अब मुझे ये जो ऑब्जेक्ट है ई एम पी, इसके जो एट्रीब्यूट्स है उन्हें सेट करना है, इसके जो प्रॉपर्टीज़ है उन्हें सेट करना है। So E M P dot name और E M P dot I D जो है मुझे उन्हें सेट करना है, उनकी वैल्यू देनी है। तो मैं उन्हें कैसे देता हूँ? सो नॉर्मली हम अब तक कुछ इस तरीके से देते आ रहे थे, E M P dot I D and next होगा E M P dot name, जो कि डबल कोट्स में कुछ भी नाम आप देना चाहें वो होगा। सो, अब ये जो काम है ये scope function से काफ़ी इजी हो जाता है और काफ़ी कन्वीनियंट हो जाता है। scope function के हेल्प से हम ये जो असाइनमेंट है, ऑब्जेक्ट के प्रॉपर्टीज़ का जो असाइनमेंट है, इसे हम काफ़ी कम कोड में कर सकते हैं और ये काफ़ी कन्वीनियंट वे में कर सकते हैं। तो द सेम चीज़ जो मैंने यहाँ की है, तो यहाँ पे दिक्कत क्या थी, यहाँ पे प्रॉब्लम ये था कि सी अब यहाँ पर एम्प्लॉय क्लास के सिर्फ दो ही एट्रीब्यूट्स है, आईडी और नेम। मान लेते हैं कि दस या पंद्रह एट्रीब्यूट्स होते हैं। सो एवरी टाइम मुझे यहाँ पे E M P dot E M P dot E M P dot लिखना पड़ता। ओके, सो scope function के हेल्प से हम इसे ओवरकम कर सकते हैं। कैसे? तो scope function में हमारे पास एक फंक्शन है apply, जो कि हमें तब यूज़ करते हैं जब हमें ऑब्जेक्ट के प्रॉपर्टीज़ का असाइनमेंट करना हो या ऑब्जेक्ट के प्रॉपर्टीज़ को कोई वैल्यू असाइन करनी हो, तब हम ये यूज़ करते हैं, मोस्टली इनिशियलाइजेशन पर्पज़ के लिए। ओके, तो एक चीज़, यही चीज़ मैं apply के हेल्प से अगर करूँगा तो कैसा होगा। So E M P dot apply, okay, see already हमें शो कर रहा है, इनबिल्ट फंक्शन है, Kotlin हमें प्रोवाइड कर रहा है। सबसे पहली चीज़, जैसे आप यहाँ पे देख सकते हो कि जो scope function जैसे मैंने apply को कॉल किया तो curly brace, opening curly brace और क्लोजिंग कर्ली ब्रेस आ रहा है। इसका मतलब क्या है, ये एक लैम्बडा एक्सप्रेशन है। जितने भी हमारे scope functions हैं सारे लैम्बडा एक्सप्रेशन हैं। ओके, मोर ओवर अब हम इन्हें scope functions कहते ही क्यों हैं, तो सी ये बेसिकली क्या कर रहे हैं, जैसे मैंने अभी देखो ये ऑब्जेक्ट है, ओके, इस ऑब्जेक्ट के ऊपर मैंने एक scope function को कॉल किया, तो यहाँ पे ये ओपनिंग कर्ली ब्रेस से लेके क्लोजिंग कर्ली ब्रेस के बीच में हम जितना चाहे उतना कोड लिख सकते हैं। अब वो जो कोड होगा वो किसके ऊपर परफॉर्म, परफॉर्म होगा, वो कंप्यूटेशन जो है वो किसके ऊपर परफॉर्म होगा, ऑब्जेक्ट के ऊपर, क्योंकि हम ऑब्जेक्ट के ऊपर scope function को कॉल करें। तो बेसिकली ये क्या क्रिएट कर रहा है, एक स्कोप क्रिएट कर रहा है जिसके अंदर, जिसके अंदर हम क्या कर रहे हैं, ऑब्जेक्ट के ऊपर, कॉन्टेक्स्ट ऑब्जेक्ट के ऊपर हम क्या कर रहे हैं, कंप्यूटेशन कर रहे हैं। जैसे अब यहाँ पर apply के केस में हम क्या करने वाले हैं, ऑब्जेक्ट जो है हमारा, कॉन्टेक्स्ट ऑब्जेक्ट जो है हमारा, उसके प्रॉपर्टीज़ को इनिशियलाइज करने वाले हैं। तो ई एम पी का प्रॉपर्टी कौन से कौन से थे, ऑब्वियस सी बात है E M P employee class का ऑब्जेक्ट है तो उसके दो प्रॉपर्टीज़ है, आई डी और नेम। सो अभी यहाँ पर apply, तो सी apply और वैसे ही हमारे पास बाकी के भी बहुत से scope functions हैं। तो अभी इसके अंदर इनिशियलाइज करना है तो मैं कैसे करूँगा, this dot name is equals to A B C, right. In the same way this dot I D is equals to one, right. तो यहाँ पर बेसिकली मैंने क्या किया है, see E M P dot apply, apply ने क्या किया, एक स्कोप क्रिएट किया। अब स्कोप के अंदर मैं ई एम पी मुझे पूरा लिखने की नीड नहीं आ रही है, मैं सीधा उसका रेफरेंस दिस करके, तो यहाँ apply फंक्शन के अंदर हम जो कॉन्टेक्स्ट ऑब्जेक्ट है यानी जिसके ऊपर हमने apply को कॉल किया है उसको हम दिस से रेफर करते हैं। किससे, दिस से रेफर करते हैं। नाउ यहाँ पर एक चीज़ आपको ध्यान में रखनी है, क्या ये जो सारे let, run, with, apply also, ये सारे किसी न किसी ऑब्जेक्ट के ऊपर ही कॉल होंगे और सबके अंदर अब इन स, और सब भी क्या करने वाले हैं, कुछ ना कुछ ऑपरेशन ही परफॉर्म करने वाले हैं कॉन्टेक्स्ट ऑब्जेक्ट के ऊपर। तो ये सारे डिफरेंस कैसे, ये सारे डिफरेंट कैसे हुए, तो ये लोग डिफरेंट है इन द टर्म्स कि वो लोग कॉन्टेक्स्ट ऑब्जेक्ट को कैसे रेफर कर रहे हैं। जैसे apply जो है वो कॉन्टेक्स्ट ऑब्जेक्ट यानी जिस ऑब्जेक्ट पे apply कॉल हुआ है उसको वो किससे रेफर कर रहा है, दिस से रेफर कर रहे हैं। वहीं let जो है वो इट से रेफर करता है। ओके, तो ये किस तरह से यानी कॉन्टेक्स्ट ऑब्जेक्ट को ये लोग दिस या let किससे रेफर कर रहे हैं उससे एक डिफरेंस होती है। एंड दूसरी किस चीज़ से डिफरेंस होती है कि ये लोग रिटर्न क्या कर रहे हैं। ओके, तो ये तो लैम्बडा एक्सप्रेशन है, तो लास्ट में ये लोग क्या रिटर्न कर रहे हैं, ऑब्जेक्ट रिटर्न कर रहे हैं या यूनिट रिटर्न कर रहे हैं या क्या रिटर्न कर रहे हैं, इस बेसिस पे भी डिफरेंस क्रिएट होता है। तो इसके बारे में मैं बाद में बात करूँगा जब मैं इन सारे फंक्शंस को कवर कर लूँगा। सो एज ऑफ नाउ आप इतना याद रखिए कि apply जो है वो क्या कर रहा है, कॉन्टेक्स्ट ऑब्जेक्ट को किससे रेफर करता है, दिस से रेफर करता है। सो, अब हमें ये दिस अगर हम नहीं भी लिखेंगे, क्योंकि हम स्कोप के अंदर है, सी मैं अब एक स्कोप के अंदर हूँ, उसके अंदर दिस भी किसको इंडिकेट कर रहा है, कॉन्टेक्स्ट ऑब्जेक्ट को ही इंडिकेट कर रहा है। बट यहाँ पर अगर मैं दिस भी हटा दूँ तब भी कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, राइट। तो अब इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब भी सेम वही है जो हम पहले कर रहे थे। तो यहाँ पर वो क्या कर रहा है, आईडी को सेट कर रहा है वन और नेम को सेट कर रहा है एबीसी, किसके, कॉन्टेक्स्ट ऑब्जेक्ट के। सो इट्स अंडरस्टूड, हमें दिस लगाने तक की नीड नहीं है। तो ये कन्वीनियंस हो जाता है, काफ़ी ज़्यादा कन्वीनियंट हो जाता है हमें ऑपरेशंस करना with the help of scope functions on the object. So I hope आपको ये समझ में आया होगा कि scope functions क्या होते हैं और उनका मेन पर्पस क्या होता है। तो apply जो है वो मोस्टली हम तब यूज़ करते हैं जब हमें किसी ऑब्जेक्ट के प्रॉपर्टीज़ को क्या करनी हो, इनिशियलाइज़ करनी हो। अभी ऐसे ही मान लीजिए कि और पंद्रह बीस प्रॉपर्टीज़ होती है, सभी को आप सिर्फ apply करके लिख के उसके अंदर एप्लीकेशन, मतलब उसके अंदर उन सब का इनिशियलाइजेशन कर सकते थे। ओके, सो अब अगर हम ई एम पी के एट्रीब्यूट्स को प्रिंट करवाएं तो print L N E M P dot I D, I D करा के देखते हैं, अगर सेट हो गया होगा तो प्रिंट होगा। तो यहाँ पर आई डी वन है, so output should be one, so यहाँ पे वन आ गया। इसका मतलब ई एम पी ऑब्जेक्ट जो है वो प्रॉपरली उसके एट्रीब्यूट्स जो है वो सेट हुए with the help of apply function. अब इसको हम हटा देते हैं। तो ये जो apply फंक्शन है ये क्या रिटर्न करता है, तो जैसे कि मैंने कहा दो चीज़ें आपको याद रखनी है कि जो भी ये पांचों फंक्शंस जो है ये एक दूसरे से डिफरेंट होंगे इन द टर्म्स कि ये लोग कॉन्टेक्स्ट ऑब्जेक्ट को किससे रेफर कर रहे हैं और ये लोग क्या रिटर्न कर रहे हैं। सो apply फंक्शन को अगर यहाँ पे, क्योंकि एक लैम्बडा एक्सप्रेशन है, सो अगर मैं इसे एक वेरिएबल में स्टोर कर देता हूँ से एक्स, सो अब ऑब्वियस सी बात है, अब ये E M P dot apply जो भी रिटर्न करेगा वो किसके अंदर स्टोर होगा, एक्स के अंदर। सो एक्स का टाइप हम चेक करते हैं, एक्स का टाइप इज़ व्हाट, एम्प्लॉय, और एम्प्लॉय जो है वो किसका टाइप है, हमारे ई एम पी ऑब्जेक्ट का टाइप है, और ई एम पी जो है वो हमारा कॉन्टेक्स्ट ऑब्जेक्ट है। इसका मतलब apply फंक्शन जो है वो क्या रिटर्न करता है, apply जो scope function है वो क्या रिटर्न कर रहा है, कॉन्टेक्स्ट ऑब्जेक्ट को ही रिटर्न करता है। ओके, सो अब अगर मैं यहाँ पर नीचे कुछ और भी लिख दूँ, print L N अभी डबल कोट से डबल कोट्स के अंदर मैं कुछ भी लिख सकता हूँ। सो अब ये जनरली लैम्बडा एक्सप्रेशन में क्या होता है, लास्ट लाइन जो होता है वो क्या होता है, हमारा रिटर्न टाइप होता है। तभी भी तो यहाँ पर x का जो टाइप है अभी भी क्या है, एम्प्लॉय ही है। इसका मतलब apply जो है वो क्या रिटर्न करने वाला है, कॉन्टेक्स्ट ऑब्जेक्ट को ही क्या करने वाला है, रिटर्न करने वाला है। ओके, सो ये एक चीज़ यहाँ पे आपको समझनी है कि नो मैटर आप यहाँ पे अंदर क्या लिख रहे हो। सो जो नेक्स्ट scope function हम देखने वाले हैं वो है let. सो let का मेन फंक्शनैलिटी क्या है, जैसे हम apply को यूज़ करते थे किस लिए, ताकि हम ऑब्जेक्ट के जो एट्रीब्यूट्स हैं उनका इनिशियलाइजेशन कर सके। तो इस तरीके से let को हम कब यूज़ करते हैं, अगर हमें ऑपरेशन या हमारे जो कोड लाइंस है, जो कोड ब्लॉक है, उसे हमें नॉन नल वैल्यूज़ के ऊपर ही एग्जीक्यूट करना है, यानी हम जो भी ऑपरेशन परफॉर्म करेंगे उसके अंदर कोई भी वैल्यू नल नहीं होनी चाहिए। ओके, तो अगर हमें कुछ ऐसी फंक्शनैलिटी चाहिए तो हम let scope function जो है उसका यूज़ करते हैं। तो पहले तो मैं एक ऑब्जेक्ट बना देता हूँ एम्प्लॉय क्लास का ही। इस बार मैं एम्प्लॉय वन और यहाँ पे मैं टाइप खुद स्पेसिफाई करूँगा क्योंकि इसको मैं नल रखने वाला हूँ तो मुझे नलेबल बताना पड़ेगा। ओके, तो क्वेश्चन मार्क के थ्रू मैंने ये बताया कि M M P one is nullable employee class का ऑब्जेक्ट और इनिशियली it is obvious सी बात है एन यू एल एल नल। अब मैं ई एम पी वन के ऊपर let function को कॉल करूँगा। सिर्फ let नहीं हमें कॉल करना है, हमें उसके साथ में सेफ कॉल भी देना है। Okay, so E M P one question mark dot और इसके अंदर हम क्या दे देंगे, let. सो let basically क्या करता है, कोड ब्लॉक को एग्जीक्यूट करता है, बट जब हम इसे सेफ कॉल के साथ यूज़ करते हैं तो ये क्या कर लेता है, नॉन नल, मतलब ये एग्जीक्यूट सिर्फ और सिर्फ किन्हें करेगा, नॉन नल वैल्यूज़ को। ओके, सो अभी let जो है वो कॉन्टेक्स्ट ऑब्जेक्ट यानी जिसके ऊपर वो कॉल हो रहा है वो उसको किससे रेफर करता है, तो जिस तरीके से जिस तरीके से आईडी जो है, सॉरी, जिस तरीके से apply के अंदर हम कॉन्टेक्स्ट ऑब्जेक्ट को दिस से रेफर करते थे, उस तरीके से let के अंदर हम कॉन्टेक्स्ट ऑब्जेक्ट को इट से रेफर करते हैं। किससे, इट से। सो सी अब मैं it dot I D, it dot name उस तरीके से आएगा। यहाँ पे दिस नहीं है, यहाँ पे इट है। ओके, सो और साथ में रिटर्न टाइप क्या होगा हम वो भी बाद में देखेंगे। तो अभी यहाँ पर ये देखते हैं कि ये प्रॉपरली काम कर भी रहा है या नहीं। सो अब मैं क्या करूँगा, प्रिंट एल एन और यहाँ पर मैं इट डॉट नेम कर देता हूँ। तो बेसिकली <clears throat> ई एम पी वन जो कि इनिशियली क्या है, नल है, उसके ऊपर मैंने let function along with safe call use किया है ये देखने के लिए कि ये प्रिंट क्या कर रहा है या नहीं कर रहा है। सो, कायदे से इट शुड प्रिंट नथिंग क्योंकि इट जो है वो क्या है, नल है। ओके, इसको रन करते हैं। सी एग्जीक्यूट हुआ और हमें कुछ भी प्रिंट नहीं हुआ है बिकॉज ऑब्वियस सी बात है ये नलेबल है, ये नल है। अब अगर मैं इसका वैल्यू असाइन कर दूँ, अब यहाँ पर से मैंने एम्प्लॉय करके बना दिया है और अब आईडी प्रिंट कराता हूँ क्योंकि इनिशियली आईडी तो ज़ीरो होगी ही।
सी I D यहाँ पे जो है वो ज़ीरो प्रिंट हो गया है। सो आई होप आपको let का जो मेन यूज़ केस let का जो मेन यूज़ केस है वो आपको समझ में आया होगा। अब let return क्या करता है, तो यहाँ पर हम इसे एक वेरिएबल में स्टोर करके देखते हैं, से where y is equals to ये। अब अगर हम y का टाइप देखेंगे तो y का रिटर्न टाइप क्या है, यूनिट है। तो क्यों यूनिट है, क्योंकि यहाँ पर हमने जो लिखा है वो क्या है, प्रिंट स्टेटमेंट है। तो ऑब्वियस सी बात है हमारा ये जो ब्लॉक है ये कुछ रिटर्न ही नहीं कर रहा है। तो बेसिकली यहाँ पे आपका जो लैम्बडा एक्सप्रेशन है ये जो भी रिटर्न करेगा वही let का रिटर्न टाइप होगा। तो अभी अगर मैं यहाँ पर इंटीजर लिख देता हूँ, फोर लिख दिया मैंने, और अब मैं अगर y का रिटर्न टाइप देखूँ तो यहाँ पे क्या आ गया, इंट आया है। साथ में नलेबल भी आया है क्योंकि हम जो भी फंक्शन कॉल किए हैं वो एक नलेबल ऑब्जेक्ट के ऊपर कॉल किए हैं। ओके, सो आई होप आपको ये समझ में आएगा कि let जो है वो किस पर्पज़ के लिए यूज़ होता है, वो अपने कॉन्टेक्स्ट ऑब्जेक्ट को किससे रेफर करता है और वो रिटर्न क्या करता है। ओके, तो यही इन की डिफरेंस पॉइंट्स है जो आपको साइमल्टेनियसली याद रखते जाना है। सो यहाँ पे हम इसे हटा देते हैं। ओके, और इसको मैं फ़िलहाल के लिए comment कर देता हूँ। सो जो नेक्स्ट scope function हम देखने वाले हैं वो है with. सो नाम से ही समझ में आ रहा है विथ, तो with the specific context object आपको जो भी ऑपरेशन करना है वो करो। यानी with scope function हम तब यूज़ करते हैं जब हमें कॉन्टेक्स्ट ऑब्जेक्ट के ऊपर कोई भी कंप्यूटेशन परफॉर्म करना हो। ओके, that is simple. जैसे कि मैंने कहा था ये सारे फंक्शन जो है वो ऑलमोस्ट एक ही काम करते हैं, ऑब्जेक्ट के ऊपर ऑपरेशन परफॉर्म करना है। सो, अब with को अगर हमें समझना है तो, तो पहले तो मुझे एक ऑब्जेक्ट चाहिए रहेगा, तो मैं पहले वेर एक्स वाला पार्ट हटा देता हूँ। मैं ई एम पी ऑब्जेक्ट को यूज़ करने वाला हूँ with के केस में भी। सी बाकियों के केस में हम ऑब्जेक्ट डॉट जो scope function है वो लग, वो कॉल करते थे, पर with के केस में हमें with के अंदर ही हमारा जो ऑब्जेक्ट है वो पास करना है। तो मैंने ई एम पी दिया, अब opening curly opening curly brace and closing curly brace है, राइट। सो अब यहाँ पर मुझे जो भी कंप्यूटेशन परफॉर्म करना है ई एम पी के ऊपर वो मैं कर सकता हूँ। सो with E M P यानी ई एम पी के साथ आपको जो भी कंप्यूटेशन करना है आप इसके अंदर लिख सकते हो। ओके, सो अब यहाँ पर ऑब्जेक्ट को हम किससे रेफ़र करते हैं, सो दिस से ही रेफ़र करेंगे हम। सो जैसे हम यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ println this dot, obvious सी बात है क्योंकि ये स्कोप ई एम पी के ऊपर है तो this indicates E M P और उसके बाद में नेम और आईडी जो भी है तो this dot name. सो यानी विथ एम्प्लॉय आपको क्या करना है, एम्प्लॉय के ऊपर क्या कंप्यूटेशन करना है वो आप अंदर लिखोगे, जो कि क्या है उसका नाम प्रिंट कर दो। तो यहाँ पर मैंने रन किया और यहाँ पे आप देख सकते हो उसने प्रिंट कर दिया कि उसका नाम क्या है, ए बी सी। सो इसका मतलब with जो scope function है उसके अंदर हम जो ऑब्जेक्ट है उसको हम किससे रेफ़र करते हैं, कॉन्टेक्स्ट ऑब्जेक्ट को हम किससे रेफ़र करते हैं, दिस से रेफ़र करते हैं। इसको मैं हटा भी दूँ तो तब भी फाइन है। ओके, एंड रिटर्न क्या करता है ये, that is interesting. सो मैं अगेन वेर एक्स इक्वल्स लगा देता हूँ।
अभी हम एक्स का टाइप देखते हैं। सी एक्स का टाइप इज़ यूनिट, यानी एक्स जो है वो कुछ भी यूनिट रिटर्न कर रहा है। क्यों? क्योंकि ये जो लैम्बडा एक्सप्रेशन है, with का ये जो लैम्बडा एक्सप्रेशन है, with का ये जो स्कोप है, इसके अंदर as of now last statement क्या है, प्रिंट, जो कि सिंपली कुछ भी रिटर्न नहीं कर रहा है, इसलिए इसका रिटर्न टाइप क्या है, यूनिट। अब अगर मैं यहाँ पर नीचे सिर्फ नेम लिख दूँ, नेम क्या है, स्ट्रिंग है बाय द वे, राइट। तो एक्स का रिटर्न टाइप जो है वो क्या हो जाएगा, स्ट्रिंग हो जाएगा। तो इसका सिंपल सा मतलब ये है कि with जो है वो क्या रिटर्न करेगा, लैम्बडा रिजल्ट रिटर्न करेगा, यानी with का जो स्कोप है उसके अंदर लास्ट लाइन जो भी होगा वो वो बेसिकली रिटर्न करने वाला है। ओके, तो लैम्बडा एक्सप्रेशन वाले वीडियो में हमने ये चीज़ साफ देखी कि लैम्बडा एक्सप्रेशन में रिटर्न टाइप वही कंसिडर होता है जो कि लास्ट में जो मतलब लास्ट वाले लाइन का जो भी टाइप होता है वो होता है। जब तक लास्ट वाला लाइन प्रिंट एल था तब तक एक्स का जो टाइप था वो क्या था, यूनिट। जैसे ही उसका लास्ट वाला लाइन जो है वो नेम हो गया तो एक्स का टाइप क्या हो गया, string. Okay, so basically with जो है वो ऑब्जेक्ट को, कॉन्टेक्स्ट ऑब्जेक्ट को रेफर किससे करता है, दिस से रेफर करता है, और रिटर्न क्या करता है, लैम्बडा एक्सप्रेशन, यानी जो भी इसके लैम्बडा एक्सप्रेशन में लास्ट लाइन होगा वो उसे ही रिटर्न कर देगा। ओके, तो that is the difference between with and apply. तो दोनों ऑलमोस्ट सेम जैसे ही काम कर रहे हैं, जो भी ऑपरेशन करना है वो कर रहे हैं। Apply मोस्टली इनिशियलाइजेशन के लिए यूज़ होता है, बट हम लॉजिक भी लिख सकते हैं। ओके, तो ऑपरेशन ये भी कर रहा है, ये भी कर रहा है, बट यहाँ पर और दोनों ही जो कॉन्टेक्स्ट ऑब्जेक्ट है उसको दिस से रेफर कर रहे हैं, पर यहाँ apply जो है वो क्या रिटर्न करता है, apply रिटर्न करता है, ऑब्जेक्ट को ही रिटर्न करता है। नो मैटर आप apply फंक्शन में लास्ट लाइन क्या लिख रहे हो, although being a lambda expression आप लास्ट लाइन कुछ भी लिखो, वो रिटर्न क्या करेगा, वो रिटर्न ऑब्जेक्ट करेगा। ये बात मैंने पहले आपको दिखाया था, right. In the same way यहाँ पर with जो है वो भी कॉन्टेक्स्ट ऑब्जेक्ट को दिस से रेफर करता है, पर वो रिटर्न क्या करता है, लैम्बडा रिजल्ट, यानी लास्ट लाइन जो भी होगी उसका टाइप वो रिटर्न करता है। तो अब हम जो नेक्स्ट scope function देखने वाले हैं वो है run. ओके, सो run जो है वो एक काइंड ऑफ कॉम्बिनेशन है किसका, let का और with का, यानी let के जैसे वो null safety भी प्रोवाइड करता है, एज वेल एज with के जैसे वो ऑब्जेक्ट के ऊपर ऑपरेशंस भी करने देता है। ओके, सो यहाँ पर लेट्स सी, ई एम पी के ऊपर ही हम इसको कॉल कर सकते हैं। So E M P dot run, okay, और यहाँ पे हम सिंपली जैसे हम नॉर्मली अब तक प्रिंट करते हैं वैसे हम प्रिंट कर सकते हैं नेम। सो नेम जो है वो किसका नेम है, ई एम पी का जो नेम प्रॉपर्टी है वो है। ओके, सो अब अगर मैं इसको रन करूँ, सो यहाँ पे ये क्या करेगा, ई एम पी का जो नेम है पहले इसका वाला प्रिंट उसने किया है with वाले फंक्शन का, एंड then उसके बाद में रन वाले का जो प्रिंट है वो उसने किया है, राइट। सो उसने नेम प्रिंट कर दिया, लेकिन साथ ही में ये let की भी फंक्शनैलिटी देता है। सो अभी अगर मैं यहाँ पर से ये वेर वाई वाला पार्ट हटा दूँ, सो अब मेरे पास ई एम पी वन वाला ऑब्जेक्ट है, राइट।
सो अब ई एम पी वन वाला ऑब्जेक्ट जो है वो क्या है, नलेबल है। ओके, तो वो नल ही है। सो, जब मैं E M P one dot run करके उसके अंदर मैं नेम डालता हूँ तो ये मुझे यहाँ पे सेफ कॉल देने बोल देता है। तो see it's a kind of null check के साथ ये let की फंक्शनैलिटी हमें देता है। सेफ कॉल ऑपरेटर के साथ ये हमें क्या दे रहा है, let की फंक्शनैलिटी भी दे रहा है। Okay, so in this way this gets actually useful. Okay, so run जो है वो हम it's kind of combination of both let as well as with. Run जो है इसके अंदर हम कॉन्टेक्स्ट ऑब्जेक्ट को किससे रेफर करते हैं, दिस से। किससे, दिस से। तो जैसे बाकियों में हमने देखा था उसी तरीके से रन के अंदर भी हमारा जो कॉन्टेक्स्ट ऑब्जेक्ट है उससे हम किससे रेफर करते हैं, दिस से। मोर ओवर ये रिटर्न क्या करता है, सो अब यहाँ पे अगर मैं वेर जेड इज इक्वल लगा दूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि जेड का रिटर्न टाइप क्या है, यूनिट है। तो यूनिट है यानी क्या, ऑब्वियसली बात है यहाँ पे प्रिंट स्टेटमेंट है इसलिए रिटर्न टाइप यूनिट है। अभी अगर मैं, मैं नीचे वन लिख दूँ तो इसका रिटर्न टाइप जो है वो इंटीजर हो जाएगा। तो इसका मतलब जेड जो रन फंक्शन है उसका रिटर्न टाइप जो है वो क्या होने वाला है, लैम्बडा रिजल्ट। यानी अब उसका जो स्कोप है, यानी उसका ये जो लैम्बडा स्कोप है, इस स्कोप के अंदर लास्ट लाइन जो भी होगा वो बेसिकली उसका टाइप वो जो होगा वही होगा रिटर्न टाइप, वो वही रिटर्न करने वाला है, राइट। सो आई गेस यहाँ पे रन का कॉन्सेप्ट जो है वो भी क्लियर हो गया होगा। अब हम नेक्स्ट और हमारा आखिरी फंक्शन जो है also उसको देख लेते हैं। So now as the name suggest also, also हमें क्या बता रहा है कि इतना तो कर ही दिया, उसके साथ में ये भी कर लो। सो, मान लीजिए कि मैंने इनिशियलाइजेशन कर लिया है with the help of apply या नॉर्मल इस तरीके से इनिशियलाइजेशन मैंने कर लिया। अब उसके बाद में मुझे कुछ एडिशनल परफॉर्मेंस या कुछ एडिशनल चीज़ें करनी है तो in that case I can use also. So let's see कैसे हम यूज़ करेंगे। तो मेरे पास ई एम पी है, उसका, उसके सारे एट्रीब्यूट्स का इनिशियलाइजेशन हो चुका है। सो अब मैं कुछ एडिशनल काम करना चाहता हूँ तो उसके लिए मैं क्या कॉल करूँगा, also. सो also में मुझे जो भी एडिशनल ऑपरेशंस करने हैं वो मैं यहाँ पे स्पेसिफाई कर सकता हूँ। एज ऑफ नाउ मैं यहाँ पे क्या कर दे रहा हूँ, प्रिंट एल एन। इस बार मैं थोड़ा फॉर्मेटेड स्ट्रिंग लिखूँगा, द नेम इज़, या फिर ओ सॉरी डबल कोट्स द हम हटा देते हैं, नेम, या अब इसको हम डबल कोट्स में डाल देते हैं, या सो नेम इज़, और यहाँ पर मैं क्या लिखूँगा, डॉलर, क्या लिखेंगे हम यहाँ पे, नेम लिख लेते हैं। जैसे मैं नेम लिख रहा हूँ मुझे एरर दे रहा है। द रीज़न इज़ also जो है वो अपने कॉन्टेक्स्ट ऑब्जेक्ट को इट से रेफ़र करता है, ना कि दिस से रेफ़र करता है। तो जब भी आपके पास दिस, जब आप कॉन्टेक्स्ट ऑब्जेक्ट को दिस से रेफ़र करते हो तब आप दिस नहीं भी लगाओगे तब भी चलेगा, लेकिन जब आप उसे इट से रेफ़र करते हो एट दैट टाइम आपको इट लगाना ज़रूरी है। ओके, सो अब इट डॉट नेम को अगर मैं कर्ली ब्रेसेस में लिख दूँ तो यहाँ पे it dot name is actually working. So अब ये चीज़ आप बोलोगे कि ये चीज़ let के ऊपर भी apply होती है क्या, तो येस, let के ऊपर भी ये चीज़ apply होती है। सी let भी, let जो हमारा scope function है वो भी अपने कॉन्टेक्स्ट ऑब्जेक्ट को किससे रेफर करता है, इट से रेफर करता है। क्योंकि सिर्फ let और also ही है जो कि अपने कॉन्टेक्स्ट फंक्शंस को, कॉन्टेक्स्ट सॉरी कॉन्टेक्स्ट ऑब्जेक्ट को किससे रेफर करता है, इट से। सो अगर मैं लेट्स में भी यहाँ पर इट हटा दूँ और सिर्फ आईडी रखूँ तो इवन इन दैट केस वो अनरिजॉल्व वेरिएबल बोल रहा है, ओके, अनरिजॉल्व रेफरेंस बोल रहा है। सो यहाँ पर भी हमें इट की नीड है। ओके, सो अब हम अगर इसको रन करेंगे, इसको हम comment कर देते हैं, so name is A B C जो है वो प्रिंट हो गया है, साथ में ये भी प्रिंट हुआ है प्रोबेबली, नो ये let वाला पार्ट प्रिंट हुआ है, यहाँ पे तो ये रिटर्न हो रहा है, राइट। सो अब सिर्फ और सिर्फ हमारा नेम इस वाला जो पार्ट है वो प्रिंट होगा। सो आई होप आपको also का कॉन्सेप्ट समझ में आएगा। सो also जैसे कि मैंने कहा कि कॉन्टेक्स्ट ऑब्जेक्ट को यहाँ पे किससे रेफर करता है, इट से रेफर करता है, और ऑपरेशन के बाद रिजल्ट जो वो रिटर्न करता है वो क्या रिटर्न करता है हम वो भी देखते हैं। सी also जो है वो रिटर्न क्या करता है, ऑब्जेक्ट रिटर्न करता है, कॉन्टेक्स्ट ऑब्जेक्ट को ही रिटर्न करता है। ये यहाँ पे लैम्बडा रिजल्ट रिटर्न नहीं करता। apply जैसे ही also भी जो है वो क्या रिटर्न करता है, कॉन्टेक्स्ट ऑब्जेक्ट रिटर्न करता है। नो मैटर आपने लैम्बडा का जो स्कोप है उसके अंदर आपने लैम्बडा एक्सप्रेशन के जो कर्ली ब्रेसेस है उसके अंदर आपने क्या लिखा है, डजेंट मैटर्स। also वही also हमेशा क्या रिटर्न करेगा, कॉन्टेक्स्ट ऑब्जेक्ट को ही रिटर्न करेगा। ओके, सो अब यहाँ पर मैं लिख लेता हूँ उसे कोई भी नंबर या ट्रू फॉल्स लिख लेता हूँ, लेकिन फिर भी अगर आप सी का रिटर्न टाइप देखोगे तो सी का रिटर्न टाइप, सी का जो टाइप है वो क्या है, बेसिकली एम्प्लॉय ही है। यानी also हमेशा क्या रिटर्न करने वाला है, क्या रिटर्न करने वाला है, ऑब्जेक्ट रिटर्न करने वाला है। ओके, सो यहाँ पर अगर मैं प्रिंट लगा देता हूँ, प्रिंट एल एन सी, जो कि बेसिकली एम्प्लॉय टाइप का है, आप देख सकते हो, <coughs> तो ऑटोमेटिकली उसके एट्रीब्यूट्स आ सकते हैं आईडी और नेम, राइट। सो आपने यहाँ पे प्रिंट किया, ट्रू लिखा, जो भी लिखा वो सब रिटर्न नहीं होने वाला है। तो एक बार हम इसको रन करके देख लेते हैं। सी ये वाला लाइन एग्जीक्यूट हुआ, ये लाइन एग्जीक्यूट हुआ, पर इस पूरे also फंक्शन ने रिटर्न क्या किया है, बेसिकली सी को एम्प्लॉय का ऑब्जेक्ट जो कि ई एम पी है वही है, वही ऑब्जेक्ट को उसने रिटर्न किया है। इसके चलते उसका जो नेम प्रॉपर्टी है वही प्रिंट हो गया जब हमने सी डॉट नेम को प्रिंट किया। ओके, सो आई गेस आपको ये जो सारे कॉन्सेप्ट्स है वो क्लियर हो गए होंगे। पांचों के पांचों scope functions को मैंने इन डिटेल कवर किया। अगर कोई भी डाउट है आप हमें comment सेक्शन में पूछ सकते हो। ये पांचों फंक्शंस किस काम के लिए हैं, किस लिए हम इन्हें यूज़ करते हैं, scope functions क्या हैं, उनका यूसेज कब होना चाहिए, किस लिए होना चाहिए, साथ में वो लोग आपस में एक दूसरे से किस तरीके से डिफरेंट है, मैंने वो सब कुछ इस वीडियो में कवर किया है। Any doubts please ping in the comment section. Thank you.